मोवी के शुरुवात में हम कौनन को देखते ही decision जो अपनी प्रेमी का वैली रहा के कबरे के पास बैठकर प्रातना कर रहा होता है साथ ही उसका दोस महलग भी होता है जो चोरी की दन को एक बैग में भर रहा होता है पर तब ही अचानक वहाँ पर कुर सिपाई हमला कर देते जो लोग कॉनन को पकड़ना चाते थे लेकिन कॉनन एक एक करके सबी सिपाईयों को मारने लगता है जो दीएकर उन सिपायों की लीडर कुइन टेरमेश कॉनन से कहती है कि जैसे मैंने तुमारे बारे में सुना था बिल्कुल वैसा ही पाया दरसल मुझे तुमारी ज़रुवत है जिस पर कॉनन कहता है कि वो किसी दूसरे के लिए काम नहीं करता जिस पर फिर कुइन टेरमेश कहती है कि अगर तुम मेरा काम करोगे तो मैं तुमारी सबसे बड़ी इच्छा को पोरी कर दूँगी यानि कि मैं तुमारी प्रेमिका को पुनर जीवित कर दूँगी जो सुनकर कॉनन उसके काम को करने के लिए तुरन मान जाता है अब इसके बाद कुइन उसे अपने महल में लेकर जाती है जहां पर वो कॉनन को उसके बार में बताते हुए कहती कि कूफिया के लिए में एक चाबी रखी हुई है जिसको तूट एमोन नाम का एक जादूगर गाड़ कर रहा है और उस चाबी को वही जू सकता है जिसके शेरी पर एक खास निशान हो और वो खास निशान राजकुमारी जैना के शरीर पर है इसलिए तुम्हें राजकुमारी को लेकर वहाँ जाना है ताकि वो चाबी को वहाँ से ला सकी जिस पर अब कौन उससे सवाल करता है कि आखिर उस चाबी से खुलता क्या है इस पर कुईन बता थी कि उस चाबी से खजाने का दर्वाजा कुलता है जिसकी अंदर एक हौन याने की सिंग रखा हुआ है और उस जगह तक जाने का रास्ता कीवल राजकुमारी कोई पता है और अगर तुम उस हॉन को लाने में कामियाब होते हो तो मैं उस हॉन की मदद से तुमारी प्रेमियका को जिन्दा कर दूँगी पर तबी हुआ पर राजकुमारी की चिलाने की आवास होना देती है जो कोई डरावना सपना देखकर घबरा गई होती है इसलिए अब कुईनों से अपने जादों से सुला देती है जिसकी बाद हो कैप्टन आफ गार्ड बॉंबाटा को कहती है कि जैसी राजकुमारी को वो होन मिले तुम कॉनन को मार देना और वह ही ध्यान रहे कि राजकुमारी यां वापस लोटने तक वरजी नहीं रहे ताकि हम सपनों के देवता जैगों के सामने राजकुमारी की बली दे सके वहाँ ही कॉनन को इस बाद की जरा सी भी खबर नहीं होती कि रानी उसके साथ चाल चल रही है अब अगले दिन वो सब सफर के लिए निकल पड़ते जिसके बार कॉनन अपने जादूगर दोस अकिरों से मदद ले निकले जाता है लेकिन वो देखता है कि कुछ आधिवासी अकिरों को पकड़ कर जलाने जा रहे है जो देखर कॉनर और उसके लोग उन आदिवासों पर हमला कर देते जी इसके बाद आदिवासी उन सब से डरकरवान से भाग जाते दरसल वो आदिवासी अकीरो को मार कर खाना चाते थी क्यूकि वो सोचते थे कि Akiro को मारकर खाने से उसकी जादो की शक्तिया उन सब को मिल जाएंगी फिर इसके बाद Conor Akiro को अपने साथ चलने के लिए कहता है जो सुनकर Akiro तुरन मान जाता है अब इसके बाद उस सब आगे सफर कि और निकल पढ़ते जहांब सफर के दौरान कॉनर उसके साथ ही देखते है कि कुछ लोग जूला नम की एक मैला डखो को गिर कर मारने की कोशिश कर रहे उन लोगों ने जूला के बागी साथी को मार दिया होता है इसलिए अब वो लोग जूला को भी मारने बढ़ते है जो देखर अब राज कुमारी कॉनर से उसे बचाने के लिए कहती है जिस पर अब कॉनर जूला के जंदिर को काट देता है जो देखर जूला खुश हो जाती है अब जूला को अज़ार करने के बाद कॉनर उसके साथ ही वहां से निकल जाते है और इधर जूला भी उन लोगों को मारते हुए वहां से निकलने में कामयाब हो जाती है जिसके बाद वहां से सीधे कॉनर की ओर जाती है लेकिन तब ही बॉमबटर जूला के पास जाकर उसे अपने साथ आने से रोकता है क्योंकि वह सोचता है कि अगर वह साथ में रही तो कॉनर को मारने में प्रॉबलम हो सकती है लेकिन तूला कॉनर के साथ में जाना चाती है इस वज़े से वह बॉमबटर से लड़ने लगती है जो देखकर कॉनर तुरंट वाकर उनकी लड़ाई रोक देता है अब यहाँ पर दूला कॉनर से कहती है कि आपने मेरी जान बचाईए इस वज़े से अब मैं पूरी उम्र आपकी हिफाज़त करना चाती हूँ जो सुनकर कॉनर उसे भी अपने ग्रूप में शामिर कर लेता है फिर कुछ दिनों के सफर के बाद उन सब को किला दिखाई देता है जो समूदों के बीचों बीच होता है लेकिन अब राट भी होने वाली होती है इसलिए कॉनन सब लोगों से किले में अगली सुबा जाने के लिए कहता है दूसी तरफ जादुगर भी अपने जडों से उन लोगों को यहाँ पर आता हुआ देख जाता है जीसकी बाद अब रात में जादुगर एक बहुती बड़ी चीडिया के रूट में बदल कर उन लोगों के पास में आता है जो इसमें सोरे होते उन लोगों को अब सोता हुआ देकर जादूगर चुपके से राजकुमारी को उठा ले जाता है आप सुबा में जैसे सब लोगों को पता चलता है कि राजकुमारी वहाँ पर नहीं है तो वो सब गबरा जाते जिसके बाद अब अखीरो अपने जादू से कॉनर को बताता है कि वो जादूगर ही राजकुमारी को अपने साथ केले में ले गया है जो जानकर कॉनर और उसके साथ ही तुरंद एक नाओं में बैटकर केले की और निकल जाते अब वहाँ पर पहुशने के बाद उने अंदर जाने का कोई भी रास्ता नहीं मिलता जिसके बाद अखीरो अपने जादू से एक रास्ता पता करता है जो पानी की अंदर से होता है इसलिए अब सब लोग पानी में कूछ जाते और किसी तरह से महल के अंदर जाने में कामियाब हो जाते महल के अंदर अब कॉनर को एक दरवाजा दिखाई देता है लेकिन कॉनर जैसी उस दरवाजे के अंदर से जाता है तो वो दरवाजा तुरंती बंद हो जाता है जिससे Connor उसकंडी में अकेले ही F aja जाता है तब हमाँ पर जादूगर जादू से अपना एक प्रतीबिंद बनाता है जो इक राक्षस की तरह दिखाई दे रहा होता है और फिर वो राक्षस Connor पर हमला कर देता है यहाँ पर कॉनर उसे तलवार से मारने की कोशिश करता है लेकिन राक्षेस जादू का ये एक प्रतिबिंदे था इस वजे से तलवार का उस पर कोई भी असर नहीं हो रहा होता जिसके बाद राक्षेस कॉनर को मारने लगता है पर तभी लड़ाई के दोरान कॉनर के तलवार शीशे पर जा लगती है जिससे राक्षेस भी घायल हो जाता है जो देखर कॉनर राक्षेस को मारने का तरिका जान जाता है इसलिए वो एक एकर के सबी शीशो को तोडने लगता है जिससे राक्षस बोरी तरह से घायलोकर तड़पने लगता है हाब अंत में वहाँ पर किवल दो ही शिशा बचा था जिसमें से एक शिशा तो वो दरवाजा होता है जिसके रासे से कौनन आया था इससे वो समझ जाता है कि जादुगर दूसरे शिशे के पीछे चुपा होगा जो समझते ही वो तुरंट अप्री तलवार से उस शिशे पर हमला कर देता है जिससे तलवार सीधे जादुगर के पेट में जा लगती है जिससे उसकी वही मौत हो जाती है पर तब ही वहाँ पर राजकुमारी की चिल्दाने की आवास सुनाय देती है जो सुनते ही सब लोग तुरंद वहाँ दोड़कर जाते है वहाँ ही अब राजकुमार उस चावी वाले कमरे में जाती है और वहाँ से उस चावी को उठा लेती है जो एक हीरे की जारा होती है लेकिन चावी उठाते ही वो किलाब डैने लगता है जो दीखर कॉनर सब लोगों को वान से लेकर नाव में आ जाता है और फिर वो लोग किसी तरह से वान निकलने में कामियाब हो जाते आप इसके बाद राजकुमारी उन्हें खजाने वाले मेहल में जाने के लिए लेड़ करती है लेकिन अब रांसने में कुईन के प्लैन के नुसर उसके सबाई कॉनर उसके साथी उपर हमला कर देते यहीं सिलब कॉनर और उसके साथी भी उन पर जवाबी हमला करते हुए सारे सिपाईयों को मारने लगते पर तब ही Conan देखता है कि एक सिपाई राजकुमारी को लेकर वान से भागने की कोशिश कर रहा है जो देखकर Conan उसका पीछा करके उसे मार गिराता है लेकिन तब ही वहाँ पर बॉंबार्टा भी Conan पर हमला कर देता है जो जानकर Conan चौक जाता है पर अब Conan की पूचने पर वह कहता है कि मुझे लगा कि तुम राजकुमारी को यहां से ले जाने की कोशिश कर रहे हो इस सोजे से मैंने तुम पर हमला किया था पर अभी सुनकर Conan को उस पर थोड़ा शक हो जाता है पर वो अभी के लिए कोच नहीं कहता अब इसके बाद वो एक जगह पर रात गुजारते हैं और फिर दिन होते ही राजकुमारी उन्हें लेड करते हुए आगे बढ़ती है पर अब एक जगह पर रास्ता थोड़ा पतला होता है कि सोजे से वो सब पैदल ही आगे बढ़ते हैं पर फिर कुछ देर में वो सब मैल के बास पहुच जाते हैं जिसके बाद वो सब मैल के अंदर प्रवेश करते हैं अब यहां मैल के अंदर उन्हें एक विशाल सा दीवार वाला दर्वाजा दिखाई देता है जिसे कॉनन और बॉम बार्टर दोनों मिलकर खोलने में काम्याब हो जाते हैं जिसके बाद उस अब उस दर्वाजे से कमरे में पहुचते हैं यहाँ पर कीरो दिवार पर लिखे एक लेख को पढ़कर समझ जाता है कि अंत में इस लड़की की बली चड़ाए जाएगी जो जानकर वो कॉनन को इसके बार में बता देता है लेकिन कॉनन को उसकी बार पर उश्वास नहीं होता फिर राजकुमारी चावी को एक जगा पर रख देती है जिससे खजाने का दर्वासा खुल जाता है जिसकी बाज राजकुमारी तुरंद उसकी अंदर जाती है और फिर उस हौन को लेकर बाहर आ जाती है आप वो लोग जैसे उस कमरे से बाहर जाते हो देखते कि उस हौन की रक्षा करने वाले लोग बिवाँ पर पहुँच गए इसलिए वो लोग हौन और लड्की को उन लोगों को सौटने के लिए कहते है क्योंकि वो लोग खुदी उस लड्की का कई सालों से इंदेदार कर रहे थे ताकि उसकी मदद से वो लोग भी सपनों के देवता को जीवित कर सके लेकिन कॉनन ऐसा करने से मना कर देता है इसलिए अब उन सब लोगों में लड़ाई शुरू जाती है अब क्योंकि गार्ड की संक्या काफी अधिक होती है इसलिए कॉनन सब लोगों से मैल के अंदर जाने के लिए कहता है जिसके बाद अब कॉनन के साथी उस विशाल दरौजे से मैल के अंदर वाले कमरे में घोच जाते है और फिर बॉंबर टा लिवर को कीच कर दरौजे को बंद करने लगता है ताकि कॉनन दरौजे के दूसरी साइडी फार जाए लेकिन कॉनर दर्वाजे के बंदोने से पहले कमरे में आ जाता है जिसके मार गार्ड का लेडर जो एक जादूगर भी होता है वो अपने जादू से उस दर्वाजे को खोलने लगता है अब ये देखकर राजकुमारी कहती ही कि तैखाने के रास्ते से हम लोग बाहा निकल सकते इसलिए वो सब तैखाने वाले रूम की और बढ़ने लगते पर वहाई दूसरी तरफ जादूगर दर्वाजे को खोलने में कामयाब हो जाता है इजर कॉनर उसके साथी तैखाने वाले रूम में घुसकर उसके दर्वाजे को बंद कर देते लेकिन जादूगर इस दर्वाजे को भी अपने जादू से खोलने लगता है जो देखर अब अकीरो भी अपने जादू का प्रयोग करके उस दर्वाजे को बंद करने की कोशिश करता है और अंत में अकीरो कामयाब भी हो जाता है आप दर्वाजे को बंद करने के बाद उस अब तैखाने के रास्ते बाहर की हो जाते लेकिन तब ही बॉमबर्टा तेखानी की एक दिवार को तोड़कर कॉनर उसके साथियों को बीच में ही रोग देता है और फिर वो राजकुमारी को लेकर बाहर निकल जाता है अब यहाँ पर जब राजकुमारी उसके बाकी लोगों के बारे में पूस्ती है तब बॉमबर्टा राजकुमारी से जूट कहता है कि वो लोग आ रहे जिसके साथ ही वो राजकुमारी को लेकर वाँसे निकल जाता है दूसी तरफ कॉनर उसके साथ ही भी किसी तरह से महल से बाहर निकलने में कामियाव हो जाते और जब Conor यहाँ पर बॉम बटा और राजकुमारी के गोड़ों को नहीं देखता तो वो समझ जाता है कि वो लोग यहाँ से चले गए जिससे अब Conor का शक यकीन में बजल जाता है इसलिए वो अपने साथियों को समझाता है कि दरसल कुईन का प्लान हम लोगों को मारना ही था और उसने मुझसे जो वादा किया था वो सब भी जूट था जिसके बाद और Conor कहता है कि अब में राजकुमारी की बली चड़ाने से पहले उन्हें बचाना होगा इसलिए अब Conor और उसके साथ ही वहाँ से निकल कर मेल की और निकल जाते अब यहाँ पर मलग कहता है कि हम मेल में दर्वाजे के रास्ते तो नहीं जा सकते क्योंकि वहाँ पर सेकड़ों सिपाई होंगे लेकिन कुछ साल पहले मेरा चचेरा भाई इस मेल की जिल को तोड़ कर एक खुफया रास्ते से बाहर आया था जो रास्ता मेल की पीछे से एक जरने से ओकर जाता है इसलिए अब Conor उसके साथ ही उसी खुफया रास्ते से मेल के अंदर जाने की कोशिश करते लेकिन वो खुफया रास्ता लोही की मजबूर रोड से बन कर दिया गया होता है जो देखर सब लोग निराश हो जाते लेकिन फिर Conor अपने फॉलादी शेरी की ताकत से लोही की रोड को फैला कर अंदर जाने के लिए रास्ता बना देता है दूसरी तरफ हम राशकुमारी को देखते जिसे रिचुल के लिए सजा कर तयार किया गया था जिसके बाद कुईन राशकुमारी को कुछ पिलाती है ताकि जब उनका बली दिया जाए तो उन्हें कुछ पता ना चले अब इसके बाद सब लोग राजकुमारी को सपनों के देवता यानि कि डेगोर के पास लेकर आते और फिर रिचुल शुरू कर देते दूसरी तरफ कॉनर उसके साथी सिपाईयों को मारते में महल में गोच जाते जिसके बाद बॉम बार्टा और कॉनर में भयानक लड़ाई शुरू जाती है वाँ इदर कुईन राजकुमारी से हौन को डेगोर के सिर पर लगाने के लिए कहती है और फिर राजकुमारी हौन को डेगोर को लगा देती है अब यहाँ पर कुईन से कहता है कि जैसे डेगोर्ट जिन्दा होंगे हमें तुरंती राजकुमारी की बली देनी होगी और अगर हम ऐसा नहीं कर पाए तो डेगोर्ट एक राक्षेस में बदल जाएंगे और फिर हम सब को मार देंगे आफ तो डेगोर्ट में जानानी लगती है जो देगरम की राजकुमारी का बली देने बढ़ते दूसी तरफ कॉनन बॉमबार्टर से लड़ रहा होता है इस वज़े से वो जूला से राजकुमारी को बचाने के लिए कहता है वहाई अब की जैसे राजकुमारी को मारने वाला होता है कि तब भी जूला किंग को अपने भाले से मार देती है जिससे कि इनकी वही पर मौत हो जाती है जिससे अब सही समय पर बली ना होने के कारण डैक और एक राक्षेश में बदलने लगता है जिससे वहाँ के लोगों में हटबड़ी मत जाती है जो देख कर कुईन राजकुमारी को पकड़कर खूरी उसका बली देंने जाती है लेकिन तब तक राजकुमारी को भी होश हो जाता है जो ये देखकर एकदम दंग रह जाती है कि वो जिनको सबसे ज़्यादा मानती थी वो यूंकी जान लेना चाह रहे थे इस वज़र से अब वो कुईन से बचने की कोशिर करती है दूसरी तरफ कॉनर बॉंबार्टा को मारने में काम्याब हो जाता है जिसके बाद वो राजकुमारी को बचाने के लिए रिच्वल वाली जगह पर पहुच जाता है जहां पर वो जैसे ही देखता है कि कुईन राजकुमारी को मारने बढ़ रही है वो तुरन तिमा पहुच कर कुईन को धखका दे देता है जिससे कुईन डैगोर के पास गिरती है जो अब पूरी तरह से राक्षट में बदल गया होता है जो अब कुईन के पेट में अपने हॉन को गुसा कर उसे मार देता है जिसके बाद अब कॉनन डैगोर से सब को बचाने के लिए अकले ही लड़ने लगता है लेकिन डैगोर काफ़ी शक्ति शाली होता है इस वज़े से कॉनन को बुरी तरह से घायल कर देता है जो देखर किरो कॉनन से कहता है कि उसकी शक्ति उसके हौन में है इस वज़े से उसके हौन को निकाल दे ताकि उसकी शक्ति कम हो जाए अब ये जानकर कॉनन तुरंद ही उसके उपर पूद जाता है और फिर उसके हॉन को निकाल देता है जिसके निकलते है डैगो तड़पने लगता है जिसके बाहर कॉनन अपनी तलवार को उसके शरी में गुसा कर उसे मार देता है हम मुवी के आकरी अंत में हम देखते है कि राजकुमारी उस राज़े की राणी बन जाती है जिसके बाद où जूला को सिपाईों की लिडर बना देती है और फिर अकीर और मलगों भी अपने राज्य में पटसौगती है आंठ मेंव कॉनन से साथ मिलकर उस राज्य पर राज कर करने के लिए कहती है लेकिन कॉनर राजकुमारी से कहता है कि वह अपने खोड के बनाय राजपर ही राज करेगा जीसकी वाद वो सब लोगों से विदा लेकर वहां से निकल जाता है जीसी के साथ एं मोवी यहीं समापत हो जाती है आशाय आपको मेरी एक्स्पिनेशन पसंद यदि हा तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें मिलते हैं अगले एक्स्पिनेशन वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद दोस्तों